नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका कमप्टिशन पावर चैनल में आज हम आपके लिए भारती अर्थवस्ता से समरी का पार्ट सेकेंड लेकर आये हैं और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जरूर कर लें अगर वीडियो आपको अच्छा लगता तो आप लाइक और शेयर जरूर करें और अपना शेपोर्ट देते रहें चलिए वीडियो श्टार्ट करते हैं भारतिय अर्थव्य वस्ता प्राशन उत्तर मानव विकास के लिए कौन सा सुचकान्ट सम्मिलित होता है उसका क्या नाम है जीवन संभाव्यता एवं शिक्षाकर्स्तर अमर्ते सेन द्वारा लिखी गई पुस्तक का नाम क्या है दी ट्रामफ आफ मार्केट एकॉनोमिक्स चित्रा सुब्रमन्यम द्वारा लिखी गई पुस्तक का नाम इंडिया इस फोर सेल भारत में पहला राज्य कौन सा है जिसने राज्य स्तरिय मानव विकास रिपोर्ट जारी की मध्य प्रदेश गरीब अपनी आए में बचत करते हैं अपनी आए के अपेक शाकृत छूटे हिस्से की योजनाकाल के समय राष्ट्रिय आए में किस क्षेत्र का योगदान सबसे अधिक रहा प्रिशी राजकोशिय घाटा से क्या तात परिया है बजटिय घाटे का योग और सरकार का बजार रिंड तथा दाइत्व मुद्रा संकुचन का महित्वपून कारण कौन सा है माल एवं सेवाओं की पूर्ती की तुलना में मुद्रा की पूर्ती में कमी कोईले की सबसे मोटी परत भारत में कहां पाई जाती है सिंग रॉली में समवैधानिक स्थिती के अनुसार मुख्य रूप से खनिजों पर अधिकार किसका होता है राज्य सरकार का सारवजनिक प्षेत्र से आप क्या समझते हैं इसका क्या तातपर्या है वानीज्य एवं व्यापार पर सरकार का नियंत्रण उद्योगीकरन की रननीती और उद्योग का विकास कौन सी पंचवर्षिय योजना के अंतरगत आता है वितिय एशिया में भारत रेलवे का कौन सा स्थान है प्रथम ग्यारवी पंचवर्शिय योजना के अंतरगत किस राजे की घरेलू उत्पाद विकासदर सर्वाधिक रही वह है। भारत में न्यूंतम आवश्यक्ता तथा गरीवी विरोधी कार्यक्रम की अवधारनाय पंचवर्शिय योजनाओं में से किसके नवप्रदर्तन थे। पंचवी पंचवर्शिय योजनाओं जानकी रामन नाम की समिती के सुद्देश्य से बनाई गई थी। बैंकों की प्रतिभूतियों के सौधों की जाच है तो। मुक्त व्यापार से आप क्या समझते हैं। आयात एवं निर्यात पर कोई प्रतिबंध नहीं होता है। विदेशों में स्थित विदेशी बैंकों के साथ विदेशी मुद्रा में भारतिय बैंकों द्वारा रखे। गए खाते को क्या कहते हैं। नूस्ट्रो एकाउंट्स। भारत में मुद्रा स्फीती की गर्णा किस पर आधारित है। थौक मूल्य सुचकांक। किस स्थिती में मुद्रा के मूल्य में वृद्धी होती है तथा वस्तूओं एवं सेवाओं की। कीमतों में गिरावट होती है मुद्रा संकुचन यार्व स्फीती। मुद्रा स्वीती के दुश्परिनामों को दूर करने के लिए जान बूज कर मुद्रा की मात्रा कम करने का क्या कहते हैं मुद्रा अपस्वीती सकल घरेलू GDP में क्रिशी एवं संबंध क्षेत्र का हिस्सा कितना है 13.67 प्रतिशत 1950-51 में भारत के सकल घरेलू उत्पाद में क्रिशी का योगदान कितना था 52.2 प्रतिशत रभी की फिसलों की बुआई कब की जाती है अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर रभी की फिसलों में कौन सी फिसले आती हैं गेहुन, जौट, चनामटर, सरसोंव 53. आलू आदी खरीव की फिसलों की बुआई कब की जाती है जून-जुलाई खरीव की फिसलों में कौन सी फिसले आती हैं जवार, बाजरा, मक्का, तिल 54. मूंगफली अरहरादी जायद की फिसलों को कब पैदा किया जाता है मार्च से जुलाई के मध्य जायद की फसलों में कौन सी फसले आती है? तरभूज्ट घरभूज्ट का कड़ी तथा पशुचारा दूसरी बार रुपे का अवमूल्यन कब हुआ? 6 जून 1966 रुपे का सर्व प्रत्म अवमूल्यन कब हुआ? 20 सितंबर 1949 रुपे का तीसरी बार अवमूल्यन कब हुआ? एक जुलाई उन्नीस सो इक्यानवे व्यापारिक या नकदी फसले कौन सी होती है? कपास, गन्ना, तिलहन, चाय, जूट तथा तंबाकू भारत में सरवाधिक मातरा में खाध्यान का उत्पादन होता है, चावल देश में क्रिशी के अंतरगत किस तरह के उर्वरकों का सरवाधिक उप्योग होता है? नाई प्रोजनी विश्व में मसलों के सबसे बड़े उत्पादक, उप्भोकता और निर्यातक होने का गौरव किस देश को प्राप्थ है? भारत रबर के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? चौथा रबर की प्रती हेक्टेय उत्पादक में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? पहला हरित क्रांती से किस फसल के उत्पादन में सबसे अधिक व्रिद्धी हुई? गेहुन अंगूर की प्रती हेक्टेय उपज में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? पहला मोटे अनाज के अंतरगत कौन सी फसले आती हैं? बाजरा, जवार, रागी मक्का तथा जो प्रिशी के अंतरगत फ्रेक्टर्स के उपयोग की दրश्टी से भारत का विश्व में कौन सा? स्थान है, चोथा काली चाय का विश्व में सबसे बड़ा उत्पादक और उप्भोकता देश कौन सा है? भारत भारत का विश्व दुग्ध उत्पादन में कौन सा स्थान है पहला कुल पश्वों की संख्या की दृष्टी से विश्व में भारत का कौन सा स्थान है दूसरा कुल पश्वों की संख्या की दृष्टी से विश्व में कौन सा देश पहले स्थान पर है प्राजील Operation Flood कार्यक्रम कब शुरू किया गया? 1970 Operation Flood कार्यक्रम किसके उत्पादन में बढ़ोतरी से संबंदित है? दूद Operation Flood कार्यक्रम के सूत्रधार कौन थे? डौ वरगीज कुरियन विश्व में समुदरी मत्स्य उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? छठा विश्व में अंतरदेशिय मत्स्य उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है, दूसरा मोती देने वाली मचलियां कहां पकड़ी जाती है, मननार की खाड़ी सरवाधिक समुद्री मचलियां किस राज्य में पकड़ी जाती है, गुजरात ताजे पानी की सरवाधिक मचलियां किस राज्य में पकड़ी जाती है पश्चिम बंगाल कुल मचली उत्पादन में कौन सा राज्य पहले स्थान पर है पश्चिम बंगाल श्वेत क्रांती किस से संबंदित है दूग्धो उत्पादन से पीली क्रांती किस से संबंदे थे तिलहन उत्पादन से भारत में सबसे पहले किस बैंक की स्थापना की गई बैंक ओफ हिंदुस्तान बैंक ओफ हिंदुस्तान की स्थापना कब की गई 1770 बैंक ओफ बंगाल की स्थापना कब की गई 1806 Bank of Bombay की स्थापना कब की गई? 1840 Bank of Madras की स्थापना कब की गई? 1843 Bank of Madras, Bank of Bombay वा Bank of Bengal को आपस में विलै करके किस Bank की स्थापना की गई? Imperial Bank of India Imperial Bank of India की स्थापना कब की गई? 1921 Imperial Bank of India का राश्ट्रिय करण कब किया गया? 1955 Imperial Bank of India को नया नाम क्या दिया गया? भारती एस्टेट Bank इलाहबाद बैंक की स्थापना कब की गई? 1865 भारतीयों द्वारा संचालित पहला बैंक कौन सा था? अवद कॉमर्शियल बैंक अवद कॉमर्शियल बैंक की स्थापना कब की गई थी? 1881 पूर्म रुपेन भारतीयों का पहला बैंक कौन सा था? पंजाब नेशनल बैंक भारतीय रिजर्व बैंक ने कार्य करना कब शुरू किया? 1 अप्रेल 1935 भारतीय बैंकिंग अधिनियम पारित कब किया गया? 1909 शिक्स बड़े व्यावसाएक बैंकों का राश्ट्रिय करन कब किया गया? 1980 भारतीय रिजर्व बैंक की दूसरी अनुसूची में सम्मिलित बैंकों को क्या कहते? हैं अनुसूचित बैंक किस समिती की रिपोर्ट के आधार पर निजी क्षेत्र में बैंक स्थापित करने की? अनुमती प्रदान कर दी गई नरसिंगमन समिती देश का पहला तैरता है ती, एम, कहां स्थापित किया गया है? कोची बैंकों के ग्राहकों की शिकायतों का निदान कराने के लिए बैंकिंग लोग पाल योजना कब लागू की गई? 14 जिउन 1995 भार्तियर रिज़र्व बैंक ने कब तक पाकिस्तान के लिए भी केंद्रिया बैंक के रूप में कार्य किया 30 जून 1948 भारतिय रिजर्व बैंक में एक गवनर के अलावा कितने डिप्टी गवनर होते हैं चार